तो देखो बेटा, हम जो है, क्वेस्चन नमबर दो पर थे, एक्सरसाइज, 3.2, क्वेस्चन नमबर टू, यहां कहता है, अनुपातों की तुलना करके ग्यात कीजिए, कि कितने जो है, रेखाएं होंगी, परती छेद करती हैं, समाना अंतर हैं, समपाती हैं, नहीं हैं, तो देखो, परती छेदी कब होती हैं, बेटा, मैं एक टेबल लिख देता हूं दुबारा से आज, और उन चीज होगा, situation क्या होगी, solution आनन्त होंगे, नहीं होंगे, रेखाएं जो है, वो कैसी होंगी, तो हमने कल जैसे मैंने बताया था, कि A1 by A2, not equal to B1 by B2, अगर यह है, तो हल कैसा होगा, बेटा, यूनीक एद्विती है, अच्छा, ग्राफ कैसा होगा, परती छेदी, परती छेदी, रेखाएं वाला, यानि कैसा होगा, और, केस, लिख लेते हैं, यहां पर, केस, फिर दूसरा, क्या था, situation, A1 by, A2 is equal to B1 by, पहले दे बराबर ना हो, फिर अगर यह बराबर हो जाएं, तो हम C1 और C2 को और मैच करते हैं, अगर बराबर है, तो क्या होगा, अनेकल, अनेकल, अनन्त भी बोल सकते हैं, और, जो है, ग्राफ कैसा होगा, समपाती, रेखाएं, कॉंसिडेंट, ठीक है, यह समपाती होती है, एक लाइन के उपर, दूसरी लाइन, अगर A1, A2, और B1, B2, यह बराबर हैं, और C1, C2 बराबर नहीं है, तो क्या होगा, इसका कोई हल, नहीं है, इसकी जो होगे, वो कैसी रिखाए होगे, बेटा, समाना अंतर, ठीक है, अब क्वेस्टन है, दूसरी का फर्स्ट, 5X-4Y-8-0, और 7X-6Y-9-0, तो A1 क्या है, बेटा यहां पर, 5A2 क्या है, C1 क्या है, 8, A2 क्या है, 7B2 क्या है, 6, और C2 क्या है, अब A1 by A2, 5 by 7, B1 by B2, A1, A1, B1 था बिटा, 6, यहनिकी, माइनस 2 by 3 आगया है, जो की इक्वल नहीं है, तो C1 by C2 की निकालने की जरूरती नहीं है, निकालना चाहों, फिर भी निकाल लो, 8 by minus 8 by 9, तो यहां पर लेखोगे, अब A1 by A2, not equal to B1 by B2, तो यहां पर रेखाएं कैसी हैं बेटा, रेखाएं परती छेदी है, एद भी ती है, अल, पहले हूँ आल, नहीं काड़ लो, बता रहे हैं कौन से मेथड़ से, Elimination Methods है, 5X minus 4Y plus 8 is equal to 0, 7X plus 6Y minus 9 is equal to 0, यहां पर 5 है, यहां पर 7 है, तो क्या करेंगे बेटा, इसको तो हम 7 से multiply कर देंगे, और इसको किसे कर देंगे, 5 से, तो क्या हो जाएगा, 35X minus 28Y plus 56 is equal to 0, यहां पर क्या हो जाएगा, 35X plus 30Y minus 45 is equal to 0, माइनिस कर लो इनको, माइनिस का 38, 28 और माइनिस का 30 कितना हो जाए बेटा, माइनिस 58, Y, और 6 और 5 यह कितना हो जाएगा, 11, और 5 और 4, 9 और एक, 10, तो Y कितना हो जाएगा, 101 बटे में, अठाऊँ, ठीक है, अब निकालना आपने Y, तो Y को equal कर लेते हैं, तो यह 4 है बेटा, यह 6 है, 4 और 6 का अलग उत्म कितना हो जाएगा, 12, इनका जो LCM है, वो कितना हो जाएगा, बेटा, 12, तो हमने इसको भी 12 करना है, इसको 12 करना है, तो क्या तरीका है, इसको हम 3 से multiply करेंगे, इसको किस से multiply करेंगे, 3 से, इसको किस से multiply करेंगे, 2 से, तो यह हो जाएगा, 15X, माइनिस 12Y, प्लस 24 बराबर 0, साथ दूनी 14X, प्लस का 12Y, माइनिस का 18 बराबर 0, तो इनको जो है, गटाने की जुरूरत नहीं, क्योंकि ओपोजिट साइन के हैं, यह आपे इनको जोड देते हैं, जोड हो गे तो यह कितना हो जाएगा, बेटा, 29X, और यह कितना हो जाएगा, 24 में इसा 18 गया, 6, सवाल मत यह बताना था, बेटा, परती छेदी हैं, या नहीं है, इतना यह बताना था, लेकिन मैं अल कर रहा हूँ, एक एड़वांस से टेक्निक और सीख रहे हैं हम, अल हो गई, अब ग्राफिकल मेथड से कैसे अल करेंगे इसको, ग्राफ जो है, वो हम कैसे ड्रो करेंगे, पहले जो पहली समीकर्ण को लिखते हैं, क्या है बेटा, 5X, माइनस 4Y, जमा 8 बराबर, 0, तो इसकी टेबल बनाएंगे, टेबल मैंने बदा रखी दी, सबसे आसान तरीका, एक बार X को 0 कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा इसमीकर्ण करेंगे, 0, माइनस 4Y, जमा 8 बराबर, 0, तो Y कितना हो जाएगा, माइनस 4Y, बराबर, माइनस 8, तो Y हो जाएगा, बेटा, 8 बटे में, 4, यानिकि 2, तो Y कितना आगा, यानिकर्ण कर देते हैं, फिर एक बार Y को 0 कर दो, Y को 0 करोगे, तो 5X प्लस 8 इस इक्वर टो 0, तो आपका, 5X कितना आजाएगा, माइनस 8, और X कितना आजाएगा, माइनस 8 बटे में, 5, जो कि माइनस 1 पॉइंट, 6 आएगा, इसकी ओगी टेबल, अब दूसरी जो, है आपकी इक्वेशन, 7X, प्लस 6Y, माइनस 9 इस इक्वर टो 0, तो उसी तरह इसे टेबल बनाएगे हम, X को 0 कर दिया, तो 6Y, माइनस 9 बराबर 0, तो बिटा, Y कितना जाएगा, यहां से 6Y बराबर 9, और Y कितना हो जाएगा, 9 बटे में, 6, 3 बटा 2, यनिकी 1.5, उसके बाद, एक बार Y को 0 कर दो, तो 7X माइनस 9 इस इक्वार जीरो, तो X कितना जाएगा, 9 बाई 7, यह जाएगा, बटा 1.2 के करीज़, अब गराफ, तुमने गराफ पेपर बनाना आई है, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, नो, दस, गराफ दे माज़, और इदर बेटा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, इदर भी यह है, पहला पाइंट, X, जीरो दो, य कितना है बटा, दो, यह पाइंट होगा, फिर दूसरा पाइंट क्या है, X, माइनस 1.6 है, और Y, आपका क्या है, 0, माइनस 1.6 होता है बेटा, यह माइनस दो और माइनस एक के बीच में, छटी लाइन, ठीक है, यह पाइंट हो जाएगा, दौनों को मिला के बटा दू, हो गए इसका एगराफ, यह किसका है, 5X, लिख वी दिया अगरो, 5X, माइनस, 4Y, जमाठ, बराबर 0, दूसरा गिराफ है, यह, X तो 0 है, Y, 1.5 है, 1.5 होता है बेटा, एक और 2 के बीच में, तो काफी कंजस्टिड हो गए मामला, और, यहाँ X 1.2 है, 1.2 होता है, 1 और इसके बीच में, तो यह पॉइंट, तो इन दोनों को मिला के, जो है, हम बढ़ाएंगे, इसका था, यह, 1.6 यहाँ पे, तो यह हो जाएगा, 7.6, 7X, 7X, फ्लस 6Y, माइनस 9, इसका रहाँ तो, 0. तो यह काट कहां पे रहें, बेटा, यह X तो नेगिटिव है, माइनस 6Y, और Y कैसा है, तुम्हारा, पॉजिटिव, तो X इसका रहाँ तो, माइनस 6Y, तुम्हारा, 58, यह आपका आंसर है, ठीक है, इसको हम बोलते है, ग्राफिकल मैथ़, यह जो काटा पीटी थी, यह क्या थी बेटा, एलिमिनेशन मैथ़ड, और वो था, रूट्स, वगरा बताने का, तो ग्राफिकल मैथड तो, आता ही आता है, अब दूसरे का, दूसरा, 9X, 9X, प्लस 3Y, प्लस 12, इस इक्वल टू जीरो, 18X, प्लस 6Y, प्लस 24, इस इक्वल टू, जीरो, तो A1 कितना है बेटा हूं, B1, C1, A2, B2, C2, A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2, ये भी कितना हो गया तुम्हारा, तिन्नों बराबर होगे, तो कौन सा केस हो गया, समपाती रेखाएं, A1 बराबर 8, A1 बटे में A2, B1 बटे में B2, बराबर है C1 बटे में C2, तो कौन सीडेंट लाइन, समपाती, रेखाएं, अल कितने होंगे बेटा, अने, अब उगराब भी खेंचेंगे, ठीक है, तो 9X, पलस 3Y, माइनस का 12 होजए, ये दरा के, ठीक है, मेरे से एक्वालिटी का साइन लिखेंगे, तो ग्राफ खेंचेंगे बेटा, तो एक बार X को 0 करेंगे, 0 जमा 3Y, बराबर माइनस 12, तो Y कितना हो जाएगा, माइनस का, पूर, फिर Y को भी 0 कर दो, तो 9X प्लस 0 बराबर है, माइनस 12, तो we get X is equal to माइनस 12 बाइन, तो माइनस 4 बाइ 3, तो एक इतना हैगा, बेटा, 1, माइनस 1.3, ठीक है, उसके बाद, दूसरा, दूसरी लाइन का है आपकी, 18X प्लस 6Y, प्लस 24 बराबर, 0, तो Y टेकनिक है, को नया नहीं, बताऊंगा यहां पर, X is 0, तो कितना हो जाएगा, 6Y, प्लस 24, इस इक्वल तो 0, 6Y इस इक्वल तो 24, Y कितना हो जाएगा, minus 4, Y पाइंगे, Y को 0 कर दो, 18X, प्लस 24 इस इक्वल तो 0, तो 18X इस इक्वल तो minus 24, और X कितना हो जाएगा, प्लस 24 बराबर, 18, और यह कितना हो जाएगा, minus 4Y, 3Y minus 1.3, अब ग्राफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, तब की बार मैं थोड़े चोड़े ले लिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, पहला पॉइंट क्या है वेटा 0-4 0x0 और y कितना है तुमारा-4 ये पॉइंट होगी दूसरा पॉइंट क्या है x-1.3 तो यहां से होगा ये तीसरी लाइन और y0 तो इनको मिला के हम बढ़ा देंगे तो दूसरा भी भाई आया कि पॉइंट दौनों क्या है सेन तो ये 18x प्लस 6y is equal to 24 ये इसका भी ग्राफ भाई है और 9x प्लस 3y शोर ये प्लस था भीटा प्लस 12 का भी ग्राफ भाई है दौनों अग्राफ सेम तो इस तरह से करने है ठीक है भारती समझ में रहा है ना बेटा हाँ तो जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं वो कर लेने हैं हर एक्जाम्पल और साथ कर लिए हो ठीक है इस दौनों की पीडियेप मैं बेजता हूँ और तुम्हारा जो है ना कल सुबह का टाइम रहेगा क्योंके सुबह प्लस वन की क्लास होती है फिजिक्स की उस टाइम पे तो जो भाई बेहन है एक दूसे रहे के वो लेनी पाते हैं तो कल सुबह जो है साड़े दस बज़े है तुम्हारी क्लास ठीक है ओके बेट